Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, मैं आप सभी के लिए CTET के साइंस के पेपर की प्रिपरेशन करा रही हूँ, जिसमें साइंस थर्टी नंबर्स का साइंस आता है, जिसमें फिफ्टीन नंबर की जो होती है वो पेडागॉजी होती है साइंस की, और फिफ्टीन नंबर्स का जो कंटेंट होता है उसमें से आता है। तो मैं आपके लिए फिफ्टीन नंबर की प्रिपरेशन करा रही हूँ, जिसमें सबसे पहले सिक्स चैप सिक्स क्लास के साइंस के चैप्टर्स चल रहे हैं, जिसमें आज हम पहुँच चुके हैं चैप्टर नंबर फोर पर। ठीक है, तो चैप्टर नंबर फोर हम देखते हैं, और उससे पहले जो भी पर्सन मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए तो देखते हैं, चैप्टर नंबर फोर है हमारा पौधों को जानिए। मतलब जो प्लांट्स होते हैं उनके बारे में हमें जानना है, कौन कौन से प्लांट हैं, किस तरह के प्लांट हैं उनके बारे में। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं। चलिए बाहर निकलकर अपने चारों ओर के पौधों का प्रेक्षण कीजिए। क्या आप देखते हैं कि कुछ पौधे छोटे होते हैं, कुछ विशालकाय मतलब बड़े होते हैं, जबकि कुछ धरती पर धरे धब्बों की तरह दिखाई देते हैं, हरे धब्बों की तरह, जो जिसे काई बोल देते हैं ना, उस तरह से, जैसे बारिश आ जाती है उस टाइम कुछ छोटे-छोटे पौधे होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं, उन्हें बोलते हैं। कुछ पौधों की पत्तियां हरी होती हैं, जबकि कुछ की पत्तियां लालिमा युक्त होती हैं, मतलब डिफरेंट कलर की होती हैं। कुछ पौधों के फूल बड़े एवं लाल हैं, कुछ नीले तथा कुछ पौधों में पुष्प ही नहीं होते। कुछ पौधे होते हैं जिनमें फूल ही नहीं होते हैं। ओके, कुछ पौधों के फूल बड़े तथा लाल हैं और कुछ के पुष्प होते ही नहीं हैं। आपने अपने घर के आसपास, विद्यालय के रास्ते में, बाग बगीचे एवं विद्यालय प्रांगण में अनेक हरे पौधे देखे होंगे। सभी बच्चे देखते हैं जो भी स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं कभी, तो आपका तो एक स्कूल वगैरह का है नहीं, आप लोग अगर घर से बाहर निकलते हैं या घर में भी देखते हैं तो दिख जाते हैं इस तरह के पौधे आपको। हम पौधों के विभिन्न भागों के विषय में जानेंगे। इसमें जो पौधे के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं उनके बारे में जानेंगे, कौन सा पार्ट क्या होता है, कौन सा पार्ट क्या है। तो चलिए इस पिक्चर में देख लेते हैं। ये जो पिक्चर दे रखी है इसमें देखेंगे। ये जो फ्लावर लाइक है ये होते हैं फूल। क्या है ये? फूल हैं, ये फल हैं, बीन्स जो निकल रही हैं, ये स्टेम है, ये लीव्स हैं और इन्हें इंटरनोड्स बोलते हैं। मतलब दो ब्रांचेस को जो जोड़ता है उसे इंटरनोड बोलते हैं। और ये कलिकाएं हैं बीच में से निकली हुई, देखो इस तरह की कलिका निकल रही, ये नोड होते हैं। ठीक है, इसी तरह से इसमें जड़ें होती हैं, प्राथमिक जड़ होती है, एक द्वितीयक जड़ होती है और इन्हें मूल तंत्र भी बोलते हैं। ठीक है, ये होते हैं एक पौधे में जो भी पार्ट्स होते हैं ये उनके नेम थे।
आगे देखते हैं, उनके बीच अंतर समझने में सहायता मिलेगी। आपने जो चित्र देखा था उसमें पौधे के तने, शाखाएं, जड़ पत्ते इत्यादि का नाम से लिखे हुए देखा था, जो कलरफुल लिखे हुए थे। अब देखते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो पेड़ होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं शाक। शाक, झाड़ी और वृक्ष, ठीक है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो नंबर वन एक्टिविटी है वन। उन पौधों के तने एवं शाखाओं को ध्यानपूर्वक देखिए जो आपसे कम लंबे हैं, मतलब हमारी हाइट से छोटे हैं, जिनकी लंबाई लगभग आपके बराबर है, तथा जो आपसे बहुत अधिक लंबे हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट है, जो हमारी हाइट से लंबे हैं, जो हमारी हाइट के बराबर हैं और जिनकी हाइट हमसे छोटी है। तने को स्पर्श कीजिए तथा यह जानने के लिए कि तना कोमल है अथवा कठोर, इसे धीरे से एक और मोड़ने का प्रयास कीजिए। ध्यान रखें कि वह टूटे नहीं। लंबे पौधों के तनों की मोटाई मापने का आपको प्रयास करना, जो भी लंबे तने वाले पौधे हैं उनको देखिए इस तरह से, इस तरह से टेबल में देखना है कि वो टूटता है या नहीं टूटता, कोमल है या हार्ड है। हमें यह भी जानना चाहिए कि शाखाएं भूमि के पास तने के आधार से अथवा कुछ ऊंचाई के बाद निकलती हैं, ये देखना है आपको। अब हम प्रेक्षीय सभी पौधों की टेबल जो थी ऊपर उसमें लिखा हुआ है, वर्गीकृत करेंगे। कुछ एग्जाम्पल हैं। आप, आप और अधिक पौधों के लिए एक, दो व तीन कॉलमों को भर सकते हैं, जो ऊपर टेबल में कॉलम दिए हुए हैं उनको। इनकी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उन्हें देखिएगा जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं। पौधों को कम से कम क्षति पहुंचे इसलिए आप चार पांच विद्यार्थियों के समूह में कार्य कर सकते हैं। हाँ, अगर आप अकेले अकेले के पौधे को ले लेंगे तो वो तो पौधा भी बेकार हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, ग्रुप में हो जाएंगे, चार बच्चे हैं, चार या पांच बच्चे हैं, वो एक साथ इकट्ठे होकर एक पौधे को देख लें। कोमल तने वाले पौधों के अध्ययन के लिए खरपतवार का प्रयोग करें। क्या आप जानते हैं कि खरपतवार क्या है? अगर आप जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो इसमें बताया गया है। खेतों में बगीचे एवं गमलों में कुछ अनचाहे पौधे स्वतः ही उगाते हैं। क्या आपने किसानों को इन खरपतवारों को खेतों से उखाड़ते हुए देखा है? इन्हीं को खरपतवार बोलते हैं, जो एक्स्ट्रा पौधे उग जाते हैं। इन लक्षणों के आधार पर हम अधिकांशतः पौधों को तीन संवर्गों में वर्गीकृत कर सकते हैं। ये वर्ग हैं शाक, झाड़ी एवं वृक्ष। मतलब छोटी छोटी जो होती हैं शाक होती हैं, झाड़ियाँ होती हैं और वृक्ष होता है बड़ा। हरे एवं कोमल तने वाले पौधे शाक कहलाते हैं। ये छोटे होते हैं और अक्सर इनमें कई शाखाएं नहीं होती। देखिए जैसे इसमें पिक्चर में दिखाया हुआ है।
ए वाली पिक्चर क्या है, ये शाख है जो कि छोटी सी है, ज़्यादा ब्रांचेज नहीं होती हैं इनमें। बी वाला ये झाड़ी है जो एक साथ इकट्ठी एक जगह हो जाती है, और ये बड़ा वाला जो है ये है पेड़, एक बहुत बड़ा ट्री। कुछ पौधों में शाखाएँ तने के आधार के समीप से निकलती हैं। तना कठोर होता है परंतु अधिक कठोर, अधिक मोटा नहीं होता, इन्हें झाड़ियाँ बोलते हैं, जैसा अभी पिक्चर में दिखाया था। कुछ पौधे बहुत ऊंचे होते हैं तथा इनके तने सुदृढ़ एवं गहरे होते हैं। इनमें शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती हैं, इन्हें वृक्ष बोलते हैं, जो कि बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं। आप लोग ज़्यादातर अगर कभी रास्ते में जाते हैं तो आप देखते हैं वृक्ष कैसा होता है, नीचे से तो उसमें तना निकला हुआ रहता है, लंबा सा तना रहता है, बट यहाँ से कुछ नहीं निकलता। यहाँ पर क्या होता है, इस टाइप का एक पेड़ बन जाता है। ये होते हैं पेड़। ओके, पहली जानना चाहते हैं कि चाहती है कि मनी प्लांट, सेम, लौकी तथा अंगूर के तने किस प्रकार के हैं। इनमें से कुछ पौधों को देखिए, शाख, झाड़ी और पेड़ से किस प्रकार भिन्न है। आपके विचार से इनमें से कुछ को ऊपर चढ़ने के लिए सहारे की आवश्यकता क्यों पड़ती है? क्योंकि वो उनकी जो सतह होती है, मतलब कि जो स्टेम होती है वो बहुत हल्की होती है, इसलिए उनको ना किसी न किसी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। कमज़ोर तने वाले पौधे सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं और ये भूमि पर फैल जाते हैं, जिन्हें विसर्पी लताएं कहते हैं। इस तरह की जैसे घिया तोरी की बेल होती है, मनी प्लांट होती है, इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। जबकि कुछ पौधे सहायता से, जैसे ये देखिए, नहीं मनी प्लांट तो आरोही लता होती है, जो ये होती हैं घिया तोरी की बेल होती हैं और तरबूज की बेल होती है, खरबूज की बेल होती है, ये सभी विसर्पी लताएं में आती हैं। कुछ पौधे सहायता से ऊपर चढ़ जाते हैं, ऐसे पौधों को आरोही कहते हैं। ये शाख, झाड़ी और पेड़ों से भिन्न है। जो सहायता से चढ़ जाते हैं उन्हें आरोही बोलते हैं, जो चढ़ नहीं पाते हैं उन्हें उन्हें विसर्पी लताएं विसर्पी लताएं। संभवतः आप अपने विद्यालय अथवा घर पर कुछ पौधों की देखभाल करते होंगे। आपने घर अथवा विद्यालय में पाए जाने वाले अपने घर अथवा विद्यालय में पाए जाने वाले वृक्ष, झाड़ी अथवा विसर्पी लताओं के दो दो आपको पौधों के नाम लिखने के कौन कौन सी होती हैं। तना, अब पढ़ेंगे तने के बारे में। अपने आसपास के पेड़ पौधों को देखें तथा उनके तने पर पाई जाने वाली विभिन्न संरचना एवं भागों को देखें। अपने अवलोकन की तुलना अपने साथी द्वारा लिए गए अवलोकन से करें। आपने क्या देखा? तने में पत्तियां, शाखाएं, कला, कली जो होती हैं, फल व फूल होते हैं। आप सभी देखते हैं यही चीज़ें मिलती हैं। एक्टिविटी देखते हैं टू।
जो इम्पोर्टेंट चीज़ें जिससे पता चलेगा। एक गिलास लेना है, जल लेना है, लाल स्याही लेनी है, शाकीय पौधा लेना है और एक लेना है आपको ब्लेड, जैसे इस तरह से। गिलास को एक तिहाई जल से भरें, जिससे इस तरह से इस पौधे में, इस गिलास में भरा गया इस तरह से। जल में लाल स्याही की कुछ बूंदें डाल दें। शाक के तने को गिलास में रखें, जैसे कि आपको इस चित्र में दिखाया गया है। अगले दिन तक शाखाओं का अवलोकन कीजिए। क्या इस शाख के कुछ भाग लाल नजर आते हैं? आपने देखा कि तने में रंग ऊपर चढ़ जाता है। जो रंग होता है ये ऊपर चढ़ जाता है। अगर इसे लंबे समय तक रखा जाए तो रंग पत्तियों और सिराओं में भी आ जाता है। तो आप बता सकते हैं कि यह लाल रंग यहाँ से कैसे चढ़ा है। तो ये किसके माध्यम से चढ़ता है? ये पत्तियों में रंध्र होते हैं, इसकी सहायता से पूरे में फैल जाता है। इस क्रियाकलाप में हमने देखा कि जल तने में ऊपर की ओर चढ़ता है, अर्थात तना जल का संवहन करता है। लाल स्याही की भांति जल में विलीन खनिज जल के साथ तने में ऊपर पहुंच जाते हैं। ओके, चलिए तो अब हम देख लेते हैं पत्तियां। तने के बारे में भी हमने पढ़ लिया, अब देखेंगे पत्तियों के बारे में कि पत्तियां कैसी होती हैं। अपने आसपास के पौधों की पत्तियों को देखकर अपनी नोटबुक में उनके चित्र बनाने हैं आपको। क्या इन पत्तियों की आकृतियाँ, आकार एवं रंग एक जैसे हैं? डिफरेंट डिफरेंट तरह की पत्तियाँ, जैसे अगर आप देखेंगे नीम की पत्ती अलग होती है, पीपल की अलग होती है, तुलसी की अलग होती है। इस तरह से अलग अलग पौधों की पत्तियाँ जो होती हैं वो अलग अलग तरह की ही होती हैं। इस तरह से आपको एक ड्राइंग बनानी है। यह तने से किस प्रकार जुड़ी हैं? पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है उसे पर्णवृंत कहलाता है। पत्ती के चपटे हरे भाग को फलक कहते हैं। क्या आप अपने आसपास के पौधों की पत्तियों में इन भागों की पहचान कर सकते हैं? क्या सभी पत्तियों में पर्णवृंत होता है? तो आपको ये देखना है। देखिए, पर्णवृंत ये हिस्सा होता है जहाँ से पत्तियाँ तने से जुड़ी हुई होती है, और ये जो होता है पीछे वाला तना होता है, और ये जो फ्लैट वाली होती है पटल होती है। ओके, ये आपको क्वेश्चन आ भी जाता है तो आप इसको ध्यान में अच्छे से रखेंगे। पत्ती के विषय में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आइए उसकी छाप लें। यदि आप सोचते हैं कि पत्ती विशेष छाप नहीं छोड़ सकती है तो ये क्रियाकलाप अपने पुनर्विचार पर मजबूर कर देगी। आपको ये एक्टिविटी करनी है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट एक्टिविटी देख लेते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है? नेक्स्ट एक्टिविटी हमारी है, देखते हैं जी नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है हमारी, वो है एक पत्ती को एक सफ़ेद कागज़ अथवा अपनी कॉपी के पन्नों के नीचे रखिए। एक्टिविटी 4.9 में दिखाए दर्शाए गए तरीके से एक ही स्थान पर दबाकर पकड़ रखें। देखिए आपको दिखाया गया है इस तरह से, ठीक है। अपनी पेंसिल को तिरछा पकड़िए तथा इसकी नोक से कागज़ के उस भाग को जिसके नीचे पत्ती है धीरे धीरे रगड़िए, इस तरह से, जैसे इसमें रगड़ा गया इस तरह से।
ठीक है। क्या आपको कुछ रेखाओं के साथ छाप दिखाई देती है? क्या यह छाप पत्ती की तरह है? पत्ती की इन रेखित संरचनाओं को क्या बोलते हैं? शिराएं बोलते हैं। जो रेखाएं बनी हुई होती हैं पत्ती के ऊपर, जैसे पत्ती ये है, इनमें जो ये रेखाएं बनी हुई होती हैं। क्या आपको पत्ती के मध्य में एक मोटी शिरा दिखाई देती है? ये जो ये वाली जो शिरा होती है, ये ये कौन सी शिरा होती है? ये जो बीच में आपको दिख रही है, ये ये होती है, इसे मध्य शिरा कहते हैं। ठीक है। पत्तियों पर शिराओं द्वारा बनाए गए डिजाइन को शिरा विन्यास कहते हैं। देखो जैसे ये पत्ती है, पत्तियों में ये जो डिजाइन बन जाता है, ये इस तरह से इनमें बीच बीच में ये डिजाइन निकले आते हैं, इन्हें शिरा विन्यास बोलते हैं। यदि यह डिजाइन मध्य शिरा के दोनों ओर जाल जैसा है तो यह शिरा विन्यास जालिका रूपी कहलाता है। ठीक है, जैसे अभी मैंने यहाँ पर ये जाल बना दिया था इस तरह से, तो ये जाल रूपी कहलाता है। आपने देखा होगा कि घास की पत्तियों में शिराएं एक दूसरे के समांतर हैं, ऐसे शिरा विन्यास को समांतर बोलते हैं। जैसे घास इस तरह की होती है, किस तरह की होती है घास? इस तरह की होती है, तो उसमें क्या होता है, उसमें ऐसा जाल नहीं होता है, तो उसे समांतर शिरा विन्यास बोलते हैं। सिर्फ सीधी रेखाएं होती हैं। विभिन्न पौधों की पत्तियों को बिना तोड़े उनके शिरा विन्यासों का अध्ययन करना है आपको। ठीक है, चलिए इसी तरह से आगे देख लेते हैं। एक्टिविटी नंबर है फोर। एक्टिविटी फोर में क्या है, आपको एक शाक का पौधा लेना है, पॉलीथीन के दो पारदर्शी थैले लेने हैं, मतलब कि जो वाइट वाली पॉलीथीन होती है वो, और कुछ धागा लेना है। इसमें भी आपको एक्टिविटी करनी है। देखिए ये पत्ती ले लेनी है इस तरह से। ये तो आपको जालिका रूपी दिखाया गया है, जालिका रूपी और समान। देखिए इसमें जाली सी बन गई है ना, ये ये तो होती है जालिका रूपी, ऐसे करके इनमें जाली निकली हुई है, ये तो जालिका रूपी है। और ये है सीधी, क्योंकि इसमें सीधी रेखा है। ठीक है, समांतर वाली। इस क्रियाकलाप को दिन के समय करना चाहिए जब धूप खिली है। जो मैंने अभी पॉलीथीन वाला बताया है, इस क्रियाकलाप के लिए आपको स्वस्थ, भली भांति सिंचित और धूप में रखे हुए पौधों को लेना चाहिए। किसी पौधों की पत्ती वाली शाखा को चित्रानुसार एक पॉलीथीन की थैली से ढककर धागे से बांध दीजिए। इस पॉलीथीन की खाली थैली पर भी एक धागा बांध कर धूप में रख दीजिए। कुछ घंटों के बाद पॉलीथीन का थैली के आंतरिक पक्ष को ध्यानपूर्वक देखिए। देखिए एक्टिविटी दिखाई हुई है पिक्चर में, दिखाऊंगी मैं आपको। आप क्या देखते हैं कि थैली के अंदर जल की बूंदें दिखाई देती हैं, कि थैली में जल की बूंदें दिखाई देती हैं। देखिए इस तरह से ये क्या किया है, ये पौधा ले लिया है और उसकी जो बूंदें हैं उसको, एक सेकेंड, ये जो बूंदें हैं इस पॉलीथीन में बूंदें बन जाती हैं। ठीक है, क्या बन जाती हैं? बूंदें बन जाती हैं। ये जो पॉलीथीन को अगर हम यहाँ पर रैप करके बंद कर देंगे, धागे से बांध, तो इसमें बूंदें बन जाती हैं। ओके, ये आप एक्टिविटी करके भी देख सकते हैं।
जो कि बहुत अच्छी एक्टिविटी है। जल की यह बूंदें पत्तियों के जल वाष्प के रूप में निकलती हैं, इस क्रिया को वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। जैसे ये अगर हम पानी भी उबालते हैं तो उसमें क्या होता है, प्लेट पानी उबालते हैं और उसके ऊपर अगर प्लेट रख देते हैं तो उसमें भी क्या होता है, प्लेट के ऊपर कुछ वाष्प की बूंदें बन जाती हैं, उसे ही वाष्पोत्सर्जन बोलते हैं। इस प्रक्रम के द्वारा पौधे बड़ी मात्रा में जल को वायुमंडल में छोड़ते हैं। ठीक है, हमने पत्तियों के ऊपर थैली को क्यों बांधा? क्या पौधों के वाष्पोत्सर्जन से निकली जल वाष्प को हम अन, हम अन्यथा देख पाते हैं? चैप्टर थ्री के उन क्रियाकलापों के विषय में स्मरण कीजिए जिसमें जल विभिन्न अवस्थाओं में बदल बदल जाता है। क्या आप इनके नाम बता सकते हैं? जल तीन अवस्थाओं में बदलता है, ठोस, द्रव और गैस में। ठीक है, पॉलिथीन की थैली पर दिखाई देने लगती हैं, जो बूंदें होती हैं वो पॉलिथीन की थैली पर दिखाई देने लगती है इसी वाष्पोत्सर्जन के प्रक्रम के द्वारा। अब देखते हैं एक्टिविटी नंबर फाइव। क्या करना है? पत्ती लेनी, स्प्रिट लेनी, बीकर, परखनली, बर्नर, जल, प्लेट एवं आयोडीन का विलयन लेना है। ठीक है, परखनली में एक पत्ती रखिए तथा तो उसमें पर्याप्त मात्रा में स्प्रिट डालें जिससे पत्ती उसमें पूर्णतः डूबी रहे। ठीक है, अब इस परखनली को जल से आधे भरे बीकर में रखिए। बीकर को उस समय तक गर्म करते रहें जब तक पत्ती से हरा रंग वाष्प पूर्णतः बाहर नहीं निकल जाए, क्योंकि पत्तियों में हरा रंग होता है, वो जब तक बाहर ना निकल जाए तब तक उसको उबालते रहना है। जब पत्ती को परखनली से सावधानी पूर्वक बाहर निकालकर जल की भलीभांति धोएं, उस पत्ती को बाहर निकालकर। ठीक है, इसे प्लेट में रखकर आयोडीन विलयन की कुछ बूंदें डालिए। आप क्या देखते हैं? इसके प्रेक्षण की तुलना चैप्टर नंबर वन में खाद्य पदार्थों में विभिन्न पोषणों की उपस्थिति का परीक्षण के समय किए गए प्रेक्षण से, जैसे कि हमने मंड देखा था, स्टार्च को देखा था, उस तरह से आलू में यह मंड पौधे के अन्य भागों से आकर एकत्रित हो जाता है, परंतु पत्तियां प्रकाश दिख इस तरह से। आपको क्या करना है, ये निडल है, बीकर इसमें रखना है और आयोडीन उसके बाद इससे निकालने के बाद आयोडीन विलयन डाल देना, तो बैंगनी कलर का रंग देती है पत्ती और हरे रंग के एक पदार्थ की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती है। इस प्रक्रिया इस प्रक्रिया में जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करती है जो पत्ती होती हैं। <coughs> सॉरी, इस प्रक्रम को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ये जो प्रोसेस होता है फोटोसिंथेसिस कहलाता है। इस प्रक्रम में ऑक्सीजन निष्कासित होती है। पत्तियों द्वारा संश्लेषित भोजन अंततः पौधे के विभिन्न भागों में मंडल के विभिन्न भागों में मंडल के रूप में संग्रहित हो जाता है। अब हम अब तक हमने जो क्रियाकलाप किए उनसे हमने देखा कि तना पत्तियों को जड़ पहुंचाता है, जल पहुंचाता है। पत्ती जल का उपयोग अपना भोजन बनाने के लिए करती हैं। पत्तियों से जल की कुछ मात्रा का ह्रास वाष्पोत्सर्जन द्वारा होता है। ये आपने देख लिया जो प्रोसेस मैंने अभी एक्टिविटी आपको कराई है। I hope ये आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक भी कर लें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मेरी वीडियोस के मिलते रहें। और जिन्होंने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, मैं आपके लिए दो तीन वीडियोस लेके आ चुकी हूँ, तो वो आप उन वीडियोस को भी देख लीजिएगा, क्योंकि हमारे टू थ्री चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, और एग्ज़ाम से पहले मैं कोशिश करूँगी आपके सारे चैप्टर्स कंप्लीट करा दूँ। तो चलिए अब हम देखने वाले हैं जड़ के बारे में। ठीक है, देखते हैं पहेली और बूझों में से कौन अप-, अपने पौधे को ठीक प्रकार से जल दे रहा है और क्यों, ये देखते हैं। देखिए ये दोनों हैं पहेली और बूझो, इनके दो पौधे हैं, ये अपने अपने पौधों को जल दे रहे हैं। पौधों का कौन सा भाग मिट्टी के अंदर है इसके बारे में पढ़ेंगे। एक्टिविटी नंबर देखते हैं सिक्स क्या कहती है। दो गमले लेने हैं, कुछ मिट्टी लेनी है, खुरपी लेनी है, ब्लेड लेना है और कैंची या जल लेनी है। क्रियाकलाप फोर पॉइंट फोर या फाइव विद्यार्थियों के समूह में करना चाहिए। ठीक है, बगीचे से किसी खरपतवार से के एक जैसे दो साब दो आपको पौधे लेने हैं, वो भी सेम होने चाहिए। एक तो ऐसा होना चाहिए जिसमें जड़ है और दूसरे में जड़ ना हो। खरपतवार से एक पौधे को एक गमले में मिट्टी डालकर लगा दीजिए, दूसरे पौधे को जड़ को काट दीजिए। अब इसे दूसरे गमले में लगा दीजिए, मतलब कि एक में जड़ नहीं होनी चाहिए। इसमें नियमित रूप से जल दीजिए। एक सप्ताह पश्चात इसका परीक्षण करना है, क्या दोनों पौधे स्वस्थ हैं। आपको देखना है कि जिसमें जड़ है और जिसमें जड़ नहीं है, क्या दोनों ठीक हैं। दोनों पौधों में नियमित रूप से जल दिया गया, परंतु एक की जड़ नहीं थी। क्या आप इस क्रियाकलाप से जड़ के एक महत्वपूर्ण कार्य के विषय में जान पाते हैं? तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर जड़ नहीं होगी तो पौधा ग्रो नहीं करेगा। ठीक है, एक्टिविटी देखते हैं सेवन। एक्टिविटी सेवन क्या कहती है। आपको क्या करना है, मक्का और चने के बीज लेने हैं, रुई लेनी है, कटोरी और लेनी है जल, ये सब चीज़ें लेनी है। दो कटोरी लीजिए, इनमें भीगी हुई रुई रखिए। एक कटोरी में चने के तीन चार बीज और दूसरे में मक्का के दाने डालने हैं आपको। जल डालकर रुई को हमेशा नम रखिए जब तक कि बीज अंकुरित होकर नवोद्भिद मतलब नया बीज नए नए उगने लायक, जैसे इस तरह से दिखाए गए हैं। एक सप्ताह बाद उन्हें खींचकर रुई से बाहर निकालने का प्रयास कीजिए। क्या नवोद्भिद सरलता से रुई से बाहर खींच आता है? देखिए इस तरह से हमने देखा कि हम पौधों को भूमि से खींचकर आसानी से नहीं निकाल पाते, उन्हें मिट्टी खोदकर निकालना पड़ता है। जड़ें पौधों को मिट्टी से मजबूती से जमाए रखने या जकड़े रखती हैं। इसी तरह से जो रुई होती है वो भी इन्हें जकड़ लेती है।
इन्हें मिट्टी में पौधे का स्थिरक कहा जाता है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं एक्टिविटी नंबर एट। अब क्या करना है, पिक्चर 4.16 और 4.16 ए और बी को ध्यानपूर्वक प्रेक्षण करना है। चने के पौधों की जड़ों को देखिए, क्या दोनों की जड़ें समान दिखाई देती हैं? मक्का के पौधों की जड़ें कैसी हैं, आपको देखना है। देखिए ये तो है मक्का का और ये है चने का, तो दोनों की जड़ें अलग-अलग दिख रही हैं ना आपको, इस तरह से। क्या कह रहा है अब ये, चने एवं मक्का की जड़ों में क्या समानताएं हैं, वे किस रूप में एक दूसरे से भिन्न हैं? ऐसा प्रतीत होता है कि दो जड़ें जड़ें दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, आपको अभी ऐसा ही लग रहा होगा जड़ें दो प्रकार की होती हैं, तो जड़ें दो प्रकार की ही होती हैं। अब एक्टिविटी नंबर देखना है नाइन। खुले मैदान में जाइए जहाँ बहुत से खरपतवार उग रहे हैं उग रहे हैं। कुछ खरपतवार पौधों की मिट्टी खोद कर निकाल लिए और जड़ों से मिट्टी धोकर अलग कर उनका निरीक्षण करना है, जिससे कि जिससे आपको जड़ों के बारे में पता चलेगा। देखिए इस तरह की जड़ें, एक तो इस तरह की जड़ें होती हैं और एक होती हैं फैली हुई, जिन्हें ये एक सीध में आती हैं और यहाँ से ब्रांचेस निकली होती हैं उन्हें बोलते हैं मूसला जड़, और जहाँ से बहुत सारी ब्रांचेस निकली हुई होती हैं उन्हें बोलते हैं रेशेदार जड़। ठीक है, जिन पौधों की जड़ें एक्टिविटी फोर पॉइंट वन सेवन की तरह होती हैं, फोर पॉइंट वन सेवन ए की तरह होती हैं, उन्हें तो बोलते हैं मूसला जड़, जो कि छोटी होती हैं, पास इन्हें पार्श्व जड़ भी बोल देते हैं। जिन पौधों की जड़ें फोर पॉइंट वन सेवन बी के समान होती हैं उनमें कोई मुख्य जड़ नहीं होती, सभी जड़ें एक समान दिखाई देती हैं, इन्हें झगड़ा जड़ अथवा रेशेदार जड़ कहते हैं। ओके, I hope आपको इतना समझ में आया होगा, और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक भी कर दें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो सब्सक्राइब भी कर दें। सो, आज के लिए हम इतना ही करते हैं। थोड़ा सा चैप्टर रह गया है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम ज, हमने जड़ों के बारे में पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे फूल और फलों के बारे में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।